Hello students, welcome again. आज की अपनी इस क्लास में हम Practical Antennas में एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही कॉमन टाइप ऑफ antenna को डिस्कस करेंगे, जिसे कि Yagi-Uda Antenna कहा जाता है। ये यागीज antenna के नाम से भी जाना जाएगा। यागी एंड उदा दो आ, आपके फेमस प्रोफेसर्स थे जिसने इनको डिज़ाइन किया था, तो इसको हम आज डिस्कस करते हैं। आप जब पुराने टाइम के टीवी antenna को इमेजिन करते हैं तो उसको आप आ, यही आपका Yagi-Uda type of antenna हुआ करता था इनिशियल टाइम में टीवी सिग्नल को रिसीव करने के लिए। ये एक लाइट वेट हाई गेन, ठीक है, और लार्जर बैंडविड्थ का antenna है। और उसको किस तरीके से हम कंस्ट्रक्ट करेंगे, इसकी कंस्ट्रक्शनल डिटेल्स को हम फटाफट से समराइज़ कर लेते हैं, ताकि आपको अगर यूनिवर्सिटी एग्जाम में इसे एक्सप्लेन करने करने के लिए आए तो आपको डायग्राम, उसकी स्पेसिफिकेशन, उसके पैरामीटर्स भी मिले। और अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपसे ऑब्जेक्टिव्स पूछे जाएं या फार्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल पूछा जाए तो उसे भी आप सॉल्व कर सकें। तो यहाँ पे आपका एक बेसिक हाफ वेव डायपोल रहेगा, ठीक है, ये बेसिक हाफ वेव डायपोल रहेगा, ये आपका सोर्स antenna रहेगा, इसमें आप फीड लाइन को कनेक्ट करेंगे। इसके आगे आप एक पॉइंट फोर फाइव लेमडा का करंट एलिमेंट आप कनेक्ट करेंगे, या ये केवल सोर्स लाइन से कनेक्टेड है, ये इनके साथ केवल आपने इंस्टॉल किए हैं, ये इनपुट से नहीं कनेक्टेड है, इनपुट केवल इसको मिल रहा है। इसके साथ ये एक आप फोर पॉइंट फाइव लेमडा का करंट एलिमेंट रखेंगे। ये करंट एलिमेंट आपका डायरेक्टर का काम करता है। ये बेसिकली इससे रेडिएट होने वाले रेडिएशन पैटर्न को डायरेक्शन में, डिजायर्ड डायरेक्शन में एनहांस करने का काम करेगा। इसके पीछे एक पॉइंट फाइव फाइव लेमडा का, इससे लार्जर, ठीक है, पॉइंट जीरो फाइव लेमडा साइज से हायर लेंथ का आप एक और कंडक्टर आप प्लेस करेंगे, और ये कंडक्टर जो है वो रिफ्लेक्टर का काम करेगा। इसका काम होगा कि बैकवर्ड डायरेक्शन में जो भी रेडिएशन हो रहे हैं, जो कि हमारी अनडिजायर्ड डायरेक्शन है, उसको रोके और यहाँ से आने वाली रेडिएशन को रिफ्लेक्ट बैक करके वापस इन फेज मेन डायरेक्शन में उसे कन्फाइन करे या मेन डायरेक्शन में हमारा रेडिएशन एनहांस हो जाए, ठीक है। तो सोर्स के साथ एक डायरेक्टर और एक रिफ्लेक्टर लगा के आप जो फाइनल antenna कंस्ट्रक्ट करते हैं उसे आप बेसिक Yagi-Uda Antenna बोलेंगे। अब ये antenna जो है ये बीम टाइप antenna कहलाता है, because it can generate a narrow beam for a wide frequency range, ठीक है। ये इस तरह से बीम हो जाएगी, जिस डायरेक्शन में आपको रेडिएशन चाहिए था वहां पे आपकी नैरो और हाई गेन की आपको बीम मिल गई है, और इसने रिफ्लेक्ट बैक करके ये जो आपके साइड लोब्स और जो बैकवर्ड डायरेक्शन में रेडिएशन था उसे आ, कम कर दिया है, रिड्यूस कर दिया है, ठीक है।
और इन करंट एलिमेंट्स के बीच में आप जनरली पॉइंट वन लेमडा से लेके पॉइंट वन फाइव लेमडा के बीच में गैप रखते हैं। ये ऑब्जेक्टिव की प्रॉब्लम्स हैं जो पूछी जाती है सीधी की सीधी जब भी आप पीएससी एग्ज़ाम्स या इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्ज़ाम या किसी भी एंट्रेंस एग्ज़ाम में आप देखें तो। अब आपको अगर इसकी ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी पता है तो लेमडा निकालिए, एलिमेंट्स के बीच में गैप निकालिए। ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी पता है तो लेमडा निकालिए और इन एलिमेंट्स की लेंथ भी आप निकाल सकते हैं। तो ये तीनों मिलके ऐसा रेडिएशन बनाएंगे। इसको आप कंपेयर कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपका एक सोर्स है, ये आ, सिग्नल जनरेट कर रहा है, ये एक मिरर है जो इस डायरेक्शन में जाने वाले सिग्नल को रिफ्लेक्ट करेगा और ये एक लेंस है जो इस डायरेक्शन में एनहांस करेगा और ये इस डायरेक्शन में रेस्ट्रिक्ट करके इसी डायरेक्शन में आ, आपके सिग्नल को एनहांस करने का काम कर रहा है। फाइनल रेडिएशन आपको एक ही डायरेक्शन में मिल रहा है। जनरली जब आप एक हाफ वेव डायपोल ले रहे थे तो आपको बाई डायरेक्शनल पैटर्न मिलता है, तो ये कॉम्बिनेशन इसको रिड्यूस करके इस तरह से कन्वर्ट करने का काम करता है। ठीक है, ये हो गया इसका कंस्ट्रक्शनल डिटेल्स। ये सब इसकी कैसा रेडिएशन बनेगा, किस तरीके से इनके एलिमेंट की लेंथ और गैप रहेगा, ये गैप वेरी की जा सकती है, लेंथ वेरी करके आप अपने रेडिएशन को मॉडिफाई कर सकते हैं। स्टैंडर्ड फॉर्मूला अगर आपसे पूछा जाए तो रिफ्लेक्टर की स्टैंडर्ड लेंथ होगी 500 divide by F in megahertz, ये फीट में आएगी। ओके, यहाँ पे हमने क्या किया है, करंट सॉरी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है उसकी फ्री स्पेस में जो हमारी स्पीड है three into ten to power eight, उसको लेके जब हम जनरलाइज कैलकुलेशन करेंगे तो 500 डिवाइड बाय एफ, अगर फ्रिक्वेंसी को मेगा हर्ट्स में लें, जनरली ये मेगा हर्ट्स में टीवी सिग्नल को रिसीव करने के लिए काम में आता है, तो हम आपको कहा जाएगा 200 मेगा हर्ट्स पे या 300 मेगा हर्ट्स पे, तो आप डायरेक्ट उसको रख के कैलकुलेट कर सकते हैं। Answer will be in the feet. Okay, reflector की लेंथ होती है 500 divide by frequency in megahertz feet. Source element की लेंथ रहेगी 475 divide by frequency in megahertz feet, as well as director जो और इससे छोटा है उसकी लेंथ रहेगी 455 divide by F megahertz feet. आप बहुत आसानी से याद कर सकते हैं 500, 475 और फोर, फोर फिफ्टी फाइव, ये सबसे लार्जर, ये स्मॉलर और ये स्मॉलर। ठीक है, तो ये आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने इस फॉर्मूला को मेंशन कर दिया। जब इसको बनाया जाता है तो ये जो आपका बेसिक हाफ वेव डायपोल था, ठीक है, ये जनरली आपका फोल्डेड डायपोल Antenna होता है। अभी हमने अपने प्रीवियस वीडियो में फोल्डेड डायपोल Antenna पढ़ा था, उसको पढ़ने का पर्पज यही था कि हम उसको यहाँ पे इंक्लूड कर सकें। तो ये आपका जो सोर्स है या जो ड्राइवर एलिमेंट है ये बेसिकली फोल्डेड डायपोल antenna होता है। उसके पीछे एक लार्जर लेंथ का आपका एक रिफ्लेक्टर होता है और ये जो डायरेक्टर है ये आप इंक्रीज भी कर सकते हैं टू इंक्रीज द डायरेक्टिविटी और to get a narrower beam. Okay, और इनके बीच में गैप जो रहेगा ये पॉइंट वन से पॉइंट वन फाइव लेमडा के बीच में रहेगा। फोल्डेड डायपोल antenna इंक्लूड करने का कारण ये है कि we would like to have a impedance matching with the feed line. Okay, तो तीन स्टैंडर्ड हैं, जनरल प्रैक्टिकल में ये इस तरह से बनाया जाता है और इसे आप Yagi-Uda Antenna बोलते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम इसके बेसिक एडवांटेज डिस्कस कर लेते हैं। ओके, तो इसकी कंस्ट्रक्शनल डिटेल्स और इसके बेसिक जो फॉर्मूलाज हैं उनको डिस्कस करने के बाद हम इसके salient features को समराइज कर लेते हैं। This Yagi-Uda antenna is referred as a beam antenna. ठीक है, हर वो antenna जो कि एक नैरो बीम जनरेट कर सकता है एक यूनिडायरेक्शनल पैटर्न में, उसे आप बीम antenna बोलेंगे। This is referred as beam antenna, unidirectional beam with moderate directivity. इसके रेडिएशन पैटर्न में आपको यूनिडायरेक्शनल बीम मिलेगी जिसकी डायरेक्टिविटी मॉडरेट है। Okay, it is a low cost, light weight and simple to feed antenna. इसका जो आपका simplicity to feeder system is also a salient feature. Secondly, आपने देखा होगा कि बहुत ही लाइट वेट के आपके मेटेलिक वायर्स हुआ करते थे और उनको आप अलाइन कर करके टीवी सिग्नल की ट्यूनिंग किया करते थे। तो ये बहुत ही सिंपल और लाइट वेट है, ठीक है, और कॉस्ट तो कंस्ट्रक्शनल कॉस्ट कम हो ही गई है। अगर आप इस antenna को देखें तो इस सेटअप के साथ आप ऑलमोस्ट टू परसेंट बैंडविड्थ अचीव कर सकते हैं। Frequency bandwidth easily attainable is two percent. ये जो गेन इजीली बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशन के अलावा अपने एक स्टैंडर्ड कॉन्फ़िगरेशन में it provides the gain in the range of eight dB. It also gives front to back ratio in the range of twenty dB. What does it mean front to back ratio? Front uh, direction में आपका जो मैक्सिमम गेन है और बैकवर्ड डायरेक्शन में, तो इस रिफ्लेक्टर को लगा के हमने बैकवर्ड डायरेक्शन में रेडियस रेडिएशन को uh, ख़त्म किया है, रिड्यूस किया है, और उस रिड्यूस बैकवर्ड डायरेक्शन के रेडिएशन ने हमें high front to back ratio दिया है। ठीक है, ये एक डिजायर्ड फीचर होता है किसी भी antenna में कि जिस डायरेक्शन में आप चाह रहे हैं, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में आप इससे रेडिएशन चाह रहे थे, इस डायरेक्शन में इतना गेन है, और जो अनडिजायर्ड डायरेक्शन है उसमें आपको आपने रेडिएशन को कम कर लिया है, तो 20 dB more you are getting radiation in the desired direction और फॉरवर्ड डायरेक्शन। ओके, It is defined as a high super gain antenna. इसको सुपर गेन Antenna भी कहा जाता है because it has a high gain and beam width per unit area. आप इसके कंस्ट्रक्शन को अगर आप देखेंगे तो इसमें जो गेन आपको, जो बीम विड्थ आपको मिल रही है compare to the per unit area, हमने हॉर्न Antenna पढ़ना है, हमने पैराबोलाइड Antenna पढ़ना है, तो उनका जो कंस्ट्रक्शनल एरिया है उनको उनसे अपने जो अचीव्ड रेडिएशन पैटर्न को जब हम कंपेयर करें तो इस कंस्ट्रक्शन में, इस स्ट्रक्चर में आपको गेन जो है वो पर यूनिट एरिया काफ़ी रीजनेबल मिल रहा है। That's why it is defined as a super gain antenna. Okay, और this is used for television reception but it is fixed frequency device. आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जो आपने लेंथ ली है, ये जो आपने एलिमेंट्स डिजाइन किए हैं, ये लेमडा पे डिपेंडेंट है। It means पहले आप इसकी ऑपरेटिंग फ्रिक्वेंसी सेलेक्ट करेंगे and once you have selected the operating frequency the length of the elements is fixed. तो अगर आप इसको किसी दूसरे वाइडर गैप में फ्रिक्वेंसी पे काम में लेना चाहते हैं तो आपको इसे रीडिजाइन करना पड़ेगा, ये काम नहीं करेगा। This is a frequency sensitive device also because this design is frequency dependent. यहाँ देख रहे हैं ना, इन सब की लेंथ फ्रिक्वेंसी का एक फंक्शन है, तो आप इसको किसी भी रेंज में नहीं आ, काम में ले सकते कि 500 मेगाहर्ट्ज़ पे भी काम कर रही है, एक बार आपने एलिमेंट्स बना दिए वो 700 पे भी करेगी या 1000 मेगाहर्ट्ज़ पे भी करेगी, ऐसा नहीं होगा, आपको नया Yagi-Uda Antenna डिज़ाइन करना होगा। तो ये आपका एक फास्ट समरी हो गया है, इसमें आपका subjective matter as well as objective सारे पैरामीटर्स मैंने इंक्लूड कर दिए हैं जो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। Keep learning, keep watching, thank you.